Fitter चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैंने जो क्वेश्चन बनाया है वो क्वेश्चन बनाए हैं मैचिंग की, क्योंकि मैचिंग में क्वेश्चन करने में बहुत ही दिक्कत आती है और बहुत टाइम बर्बाद होता है। तो जिस तरीके से मैं क्वेश्चन मैचिंग का बताऊंगा उस तरीके से यदि आप क्वेश्चन करोगे तो आपका टाइम बहुत बहुत अधिक बचेगा और आप मैचिंग वाले क्वेश्चन बहुत ही बेहिचक तरीके से कर सकते हैं। तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल Fitter Fighter को सब्सक्राइब कर देना, और यदि आप सब्सक्राइब कर चुके हैं तो हमारी मैचिंग के क्वेश्चन आप देखिए, पढ़िए और पूरा वीडियो देखिए। हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है किस तरीके से हमें क्वेश्चन को करना है, हम क्वेश्चन आपको सिखाते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन हम देख रहे हैं कि ये वॉल्व दिए गए हैं, stop valve, safety valve, foot valve और वॉल वाल्व। तो आपको यदि पूरे वॉल्व नहीं आ रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आप पहला वॉल्व देखिए, स्टॉप वाल्व दिया है। मान लीजिए आपको पहला वॉल्व स्टॉप वाल्व आ रहा है तो आपको स्टॉप वाल्व को इन चार में से गेसिंग कीजिए कि कौन सा वाल्व आ रहा है। तो चौथे नंबर पे देखिए इसमें स्टॉप दिया गया है, तो स्टॉप वाल्व का स्टॉप ही किया जाएगा, तो इसलिए इसका ए का फोर आंसर मैच करना चाहिए। अब दूसरे अभी मैच नहीं हमें कराना है, पहले हमें आंसर चेक करना है कि यदि ए का फोर एक ही ऑप्शन में है तो हम टेंशन फ्री, हमारा आंसर क्लियर हो गया। तो हम इसका आंसर देखते हैं क्या दिखा रहा। देखिए इसमें ए का फोर एक ही ऑप्शन में दिया गया है, तो इसलिए इसका फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाएगा ए का फोर। यदि ए का फोर दो जगह होता तो हम फिर दूसरा कोई आंसर एक मैच कराते, लेकिन अब हमें मैच नहीं कराना है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हमारा दूसरा जो क्वेश्चन है वो कॉम्बिनेशन सेट से है कि कॉम्बिनेशन सेट में तीन हेड होते हैं, वर्गाकार head, square head, protractor head और सेंटर हेड। अब हमें एक हेड इसमें आ रहा है, मान लीजिए हमें इसमें स्क्वायर हेड आ रहा है, तो स्क्वायर हेड वर्गा हेड, हेड का मतलब होता है 90 डिग्री, तो ये देखिए 90 डिग्री मैच कर रहा है, तो ए का जो है वन में मैच करना चाहिए। हम एक ही मैच कराएंगे, आंसर चेक करेंगे। देखिए आंसर चेक करते हैं, ए का वन, इसमें जो ए का वन है वो एक ही आंसर में है, इसलिए फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाएगा। आप इस तरीके से क्वेश्चन करोगे, बेहिचक मैचिंग के क्वेश्चन आप कर सकते हो। यदि मैचिंग में आपने चारों मैच कराए, आपका क्वेश्चन पेपर छूट जाएगा, आप पूरा क्वेश्चन नहीं कर पाओगे, इसलिए आपको एक ही मैच कराना है पहले। यदि आंसर एक में क्लियर नहीं होगा तब हम दूसरा मैच कराएंगे। तो हमारे दो क्वेश्चन हो चुके हैं, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है। हम तीसरा क्वेश्चन मैच कराते हैं। इसमें जो है ड्रिलिंग कार्य क्रियाएँ दी गई हैं, तो ड्रिलिंग कार्य क्रियाएँ आप देख लीजिए। सबसे पहला है काउंटर बोरिंग ड्रिल। अब हमें काउंटर बोरिंग क्रिया के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी होगी। अब जिसको काउंटर बोरिंग के बारे में नहीं होगी तो डाई ड्रिल के बारे में होगी, डाई ड्रिल के बारे में नहीं होगी तो स्टेप ड्रिल के बारे में होगी या डबल मार्जिन ड्रिल के बारे में होगी। लेकिन मुझे मालूम है काउंटर बोरिंग ड्रिल पहले नंबर पे जो दिया है। काउंटर बोरिंग ड्रिल जो होती है इस प्रकार की कार्यक्रिया होती है, इसमें किए हुए ड्रिल होल को 90 डिग्री में बढ़ाया जाता है। ये एलन स्क्रू के लिए होती है, तो देख लीजिए एलन स्क्रू फर्स्ट नंबर पे दिया गया है, तो ये का जो है फर्स्ट आंसर मैच करना चाहिए। अब हम देखते हैं आंसर में ए का फर्स्ट किस में है, तो देख लीजिए इसमें एक ही ऑप्शन में ए का फर्स्ट दिया गया है, ए का फर्स्ट है, और किसी में ए का फर्स्ट नहीं, इसका थर्ड आंसर राइट आंसर हो जाएगा। अब तुम लोग ये समझ रहे होगे कि भैया ने अपने हिसाब से आंसर बनाए हैं। नहीं दोस्त, ये U P R V U N L का जो पेपर हुआ था टेक्नीशियन टू का, उसी के क्वेश्चन का मैंने स्क्रीनशॉट लिया है। ये मैंने क्वेश्चन नहीं बनाए हैं, बस मैं तुम्हें केवल समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप next U P R V N L के पेपर के लिए तैयारी करें और समझें और सफल हो। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ, ये चौथा नंबर क्वेश्चन है। इसमें फाइलें दी गई हैं, इसमें सिंगल कट दिया, रेस्प कट और युग्म कट दिया। तो आप, मैं इसमें रेस्प कट के बारे में बहुत अच्छे से समझता हूँ कि रेस्प कट का उपयोग लकड़ी और फाइबर के लिए किया जाता है। हम आंसर देख लेते हैं रेस्प कट का, तो बी का थ्री देख लेते हैं। तो इसमें देखिए बी का थ्री जो दिया गया है वो फर्स्ट में दिया है और फोर्थ में दिया गया है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन में थोड़ा अपन को एक और मैच कराना पड़ेगा। अब हम जाते हैं दोबारा से क्वेश्चन पे कि फर्स्ट और फोर्थ में से एक आंसर होगा। बी का थ्री क्योंकि दोनों में दिया गया, हम देख लेते हैं। इसमें युग्म कट और एकल कट दिया गया है इसमें। तो सिंगल कट फाइल जो रहती है उसका हम ज़्यादातर अधिक उपयोग नहीं करते हैं, वो शॉर्ट मटेरियल के लिए उपयोग करते हैं। तो सामान्य कार में जो फाइल यूज होती है सामान्य कार में, वो डबल कट फाइल का यूज होता है सामान्य कार के लिए। तो इसमें सी का जो है वन होना चाहिए। हम देख लेते हैं फर्स्ट और फोर्थ में देखते हैं कि सी का जो वन दिया गया है, सी का वन वो इधर दिया गया है सी का वन, इसलिए फोर्थ आंसर का राइट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से हम करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पांचवा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में हमें टोंग दी गई है, तो टोंग का कम से कम एक दो टोंग का नाम तो आपको आना ही चाहिए। तो इसमें देख लीजिए बी नंबर पे दी गई है या ए नंबर पे दी गई, जो आपको देखना है उसमें से एक कोई टोंग देख लीजिए। इसमें देख लीजिए जो बी नंबर पे दी गई है ये फ्लैट टोंग दी गई है, इसके जो मुंह है वो चपटा हिस्सा है, तो बी पर फ्लैट टोंग है। अब हम आंसर पे जाते हैं, देख लीजिए इसमें फ्लैट टोंग सपाट टोंग दो जी गई है, दी है। देख लीजिए इसमें सपाट टोंग दो जी दी गई थी हमारे चित्र में, वो बी नंबर पे दी गई थी, उसमें चार नंबर पे दी गई है। तो जो है बी का चार होना चाहिए क्योंकि सपाट टोंग चार नंबर पे हो, बी आंसर तो, तो बी का चार होना चाहिए। अब देख लीजिए इसमें देखिए बी का चार कहाँ है, तो इस फर्स्ट नंबर में बी का चार है, इसलिए फर्स्ट ऑप्शन सही ऑप्शन हो जाएगा। यदि बी का चार और किसी एक जगह पे होता तो अब हम और कोई आंसर इसमें चित्र मैच कराते, लेकिन एक ही जगह है इसलिए एक ही एक ही में मैच कराना है। ज़्यादा ओवर स्मार्ट इसमें दिखाने की ज़रूरत नहीं है कि हमें बहुत कुछ आता है, हम बहुत होशियार हैं। ये होशियारी हमें ज़्यादा नहीं दिखानी है। हमें भाई जितने में हमें नंबर मिल जाए हम उतने में अपना काम निकालेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ेंगे, क्योंकि ज़्यादा टाइम बर्बाद करने से आपका पेपर छूट सकता है। ये आप लोगों को अभी समझ में नहीं आ रहा होगा, आप समझिए मेरी बात को। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं। ये क्वेश्चन हमारा जो है माइक्रोमीटर का है, इसमें से कोई एक मैच करा लीजिए। मान लीजिए ए नंबर हमने मैच करा लिया, ये जो है वो रैचेट है। हम जाके आंसर में देखते हैं, रैचेट इसमें देख लीजिए तीन आंसर में रैचेट दिया गया है। इसमें देखिए मैं दिखा देता हूँ, जो ए में भी दिया है, बी में भी दिया है और सी में भी दिया है, तीन में रैचेट दिया है। ये समस्या अब हमारी खड़ी हो जाएगी। अब जो थिम्बल भी तीनों में दिया है तो इससे हमें पता नहीं चलेगा, इसमें अलग वाला देखना है। तो इसमें देखिए इसमें जो आधार आधार दो में दिया है और लॉक नट दिया है, तो हम इसको सी को मैच कराते हैं, सी को मैच कराते हैं। सी को देख लीजिए, सी नंबर पे देखते हैं, सी में जो बेस है ये आधार है, सी नंबर पे जो दिया है ये बेस है, जो सी नंबर पे दिया है ये डेप्थ माइक्रोमीटर है, इसका सी जो है बेस है, सी का मतलब है बेस। हम जाते हैं बेस कितने में दिया गया है, तो बेस जो दिया गया है दो ऑप्शन में दिया गया है, ये दो दिया गया है फर्स्ट में और सेकंड में। अब हम इसमें मैच कराएंगे, ये लॉक नट दोनों में दिया, इसको मैच नहीं कराएंगे। अब हम मैच कराएंगे ई को। अब हमारे दो ही आंसर रहेंगे, या तो डेप्थ रॉड वाला होगा, स्लीव का होगा। ई को देखेंगे हम, ई देखिए इसमें ई क्या होता है, ई देखिए इसमें डेप्थ रॉड है, ई जो है वो डेप्थ रॉड है, सबसे नीचे दिया गया है। अब हम क्वेश्चन में देखते हैं डेप्थ रॉड किसमें दी, ए आंसर में ये डेप्थ रॉड दिया गया है। तो इस तरीके के क्वेश्चन थोड़ा कठिन हो जाते हैं, इसमें केवल डेप्थ रॉड दिया इसलिए फर्स्ट आंसर जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। जब सेम सेम ऑप्शन देगा तो इस तरीके के क्वेश्चन में थोड़ा दिक्कत हो सकती है हमें। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, ये जो है ये लोहे वाला दिया गया है, तो इस लोहे में हमें देखना पड़ेगा कि किस तरीके से क्वेश्चन हो रहा है। तो ये इसमें एक दिया है गन मेटल और एक दिया पिटवा लोहा, तो इसके बारे में हम थोड़ा ज़्यादा जानते हैं। तो हमारा पिटवा लोहा उसकी ढलाई नहीं होती, हमारी ढलाई नहीं होती, इसे ढाला नहीं जा सकता है। तो डी का हमें टू देखना है, तो डी का टू कहीं दिया है, तो देखिए इसमें एक ही ऑप्शन हमारा ऐसा है जिसमें डी का टू दिया गया है, डी का टू, और कहीं डी का टू नहीं दिया गया है, तो हमारा सेकेंड आंसर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, जो दिया गया है इसमें हमें देखना है कि ग्राइंडर का ये पार्ट दिए गए हैं, तो ये ग्राइंडर को हमें मैच कराना है कि ये क्या है। तो जो ये होता है ये एब्रेसिव का प्रकार होता है, तो तीसरे नंबर पे दिया गया है एब्रेसिव का प्रकार, अपघर्षण का प्रकार। इसको थोड़ा हिंदी में आपको दिक्कत होगी तो आप इंग्लिश में आपको दिया जाएगा तो उससे आप कर सकते हैं। तो ये थर्ड का जो है वन में मैच कर जाएगा एब्रेसिव का प्रकार। हम ऑप्शन में देखते हैं थर्ड नंबर का वन, तो थर्ड यानी सी का वन, तो उसमें जो है थर्ड ए बी जो है सी दिया है, तो सी का वन, तो ये सी का वन दो जगह मैच कर रहा है, तो हम एक आंसर और मैच कराएंगे सी का वन जो है। अब इसमें देख लीजिए जो इधर सी का वन है, जो इस तरह इसमें थोड़ा क्वेश्चन में मिस्टेक हुआ है, इधर ए होना चाहिए, इधर बी होना चाहिए, इधर सी होना चाहिए, इधर डी होना चाहिए। तो सी का जो वन मैच कर गया। अब हमें एक और मैच कराना है, तो हम एक बी को मैच करा देते हैं। तंतु का प्रकार मतलब होता है एब्रेसिव के ग्रेड का प्रकार। तो जो ग्रेड होता है वो तीन ग्रेड होते हैं, सॉफ्ट, मीडियम, हार्ड, और अल्फ़ाबेट में होते हैं ए से एच, आई से पी और क्यू से जेड। तो जो है तंतु का प्रकार दो नंबर का हमारा या बी का, बी का तीसरे में मैच करना चाहिए। हम ऑप्शन देख लेते हैं कि बी का थर्ड किस में मैच कर रहा। तो देखिए इसमें बी का थर्ड जो है ये इसमें मैच कर रहा है बी का थर्ड, सी का वन तो दोनों में था लेकिन बी का थर्ड एक ही में है, तो फोर्थ आंसर राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम दूसरा मैच करा के भी आंसर ढूंढ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है ये वेल्डिंग का है। तो वेल्डिंग में एक दिया है गैप, टैकिंग, रिवर्स पोलैरिटी और ये प्रॉपर करंट। तो इसमें आप लोग टैकिंग के बारे में थोड़ा ज़्यादा जानते होंगे। टैकिंग का मतलब होता है कि हम दूर दूर पर जॉइंट जॉइंट लगा देते हैं, प्रॉपर हम उसमें वेल्डिंग अभी नहीं भरते हैं। दूर दूर जॉइंट लगाने से क्या होता है, जब हम वेल्डिंग भरते हैं तो हमारा जॉब खिसकता नहीं है, तो हमें कंटिन्यू वेल्डिंग करनी होती है, तो हम टैकिंग का यूज कर लेते हैं। तो हमारा ये बी का थ्री में मैच करेगा। हम ऑप्शन देखते हैं बी का थ्री, तो इसमें देखिए बी का थ्री ए इधर बी का थ्री है और इधर बी का थ्री है, हमें एक और मैच कराना पड़ेगा। आप कोई भी एक आंसर और मैच कराते हैं हम। तो इसमें पहले नंबर पे दिया है रिवर्स पोलरिटी। तो रिवर्स पोलरिटी भी हम लोग जानते हैं कि पतली सीटों के लिए होती है। तो हमारी थिन सीट सी नंबर पे दी गई है और ए नंबर पे थिक सीट दी गई, तो थिक हम नहीं लगाएंगे। थिन सीट जो होती है तो हमारा सी का जो है वन आंसर होगा। तो हम देखते हैं आंसर में सी का वन, तो सी का वन दिया गया है, ये सी का वन जो दिया गया है इधर दिया गया है, इसलिए हमारा थर्ड आंसर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं दसवां क्वेश्चन। इसमें हमें लेथ मशीन के पार्टों को मैच कराना है। तो एप्रन, कैरेज, ये सारी चीज़ें दी गई हैं। तो जो हमारा एप्रन होता है इस पर लीवर लगे रहते हैं, इससे हम फीड देते हैं और फीड को कंट्रोल करते हैं। तो इसमें फर्स्ट नंबर पे देखिए आप, ए नंबर पे दिया है कैरेज का यंत्र विन्यास। यंत्र विन्यास का मतलब होता है फीड मैकेनिज्म जो कंट्रोल किया जाता है। तो हमारा ए का टू में मैच करेगा। हम ए का टू देखते हैं, ए का टू आंसर में, तो ए का टू एक ही आंसर में दिया गया है, इसलिए हमारा फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाएगा। इसमें हमें दूसरा आंसर मैच कराने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से हम एक या दो आंसर मैच करा करके मैचिंग को कर सकते हैं। आप भी इसी तरीके से मैचिंग कीजिए और प्रैक्टिस कीजिए और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कोई भी किसी भी क्वेश्चन में दिक्कत हो तो हमें कमेंट्स कीजिए। और इसी तरीके से हमारे और वीडियो देखने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक पर क्लिक करके हमारे दूसरे वीडियो भी देख सकते हैं। आज के लिए इतना ही, ओके, बाय बाय।